Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पर। तो इस वीडियो में जो आपको Full Review देने जा रहा हूँ इस Mi Power Bank 3i 10000 mAh का, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करूंगा इसकी बिल्ड क्वालिटी की, जो मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि ये जो है आपको एल्यूमिनियम मेटल बिल्ड में देखने मिलेगा और ये सिंगल पीस एल्यूमिनियम है। यहाँ पे कहीं पे भी आपको क्रीज वगैरह देखने नहीं मिलेगी, जिससे कि जो है दो पार्ट जो है ज्वाइन करके बनाया जाता है उस तरह से जो है आपको यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी नहीं, ये सिंगल पीस जो है एल्यूमिनियम का आपको दिया गया है। अगर आप इसका 20,000 mAh का पावर बैंक देखें तो वहाँ पे प्लास्टिक बिल्ड है और वहाँ पे आपको ऐसी क्रीज भी देखने मिलेगी जहाँ पे जो है दो पार्ट जो है ज्वाइन किया आपको वो देखने उसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे वो बात मुझे अच्छी लगी कि वैसे यहाँ पे कहीं ओपनिंग वगैरह के लिए जो है जगह नहीं है और ये पूरी तरह से सिंगल पीस वाला जो है एल्यूमिनियम है। और साथ में जो है यहाँ पे आपको मी ब्रांडिंग दिखेगी सामने की तरफ, पीछे की तरफ जो है आपको कुछ और इन्होंने चीज़ें लिखी हुई है वो देखने मिलेगी। फिर जो है ऊपर की तरफ इस तरफ जो आपको दो इनपुट पोर्ट मिलेंगे और दो आउटपुट पोर्ट मिलेंगे। दो इनपुट पोर्ट जो जिससे आप इस पावर बैंक को चार्ज कर सकते हो, एक नॉर्मल यूएसबी और एक टाइप सी से। और जो आउटपुट पोर्ट है इससे जो आपके कोई भी डिवाइसेस को जो आप दो डिवाइसेस को चार्ज कर सकते हो। यहाँ पे बटन दिया गया है, तो इससे जो आप बैटरी इंडिकेटर आपको जलेंगे यहाँ पे। तो ये जो है आपकी 25%, 50%, 75% और 100% आपकी चार्जिंग, जितना भी चार्ज होगा आपका पावर बैंक वो यहाँ पे लाइट जो जला के जो इंडिकेशन आपको देगा। अभी चारों भी लाइट जल रहे हैं, मतलब ये जो है 100% चार्ज है। फिर इस तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पे कुछ इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन से आपको देखने मिलेंगी। मैं थोड़ा इसे फोकस कर देता हूँ और आप चाहे तो इसे जो है पॉज करके भी है पढ़ सकते हो। फिर जो अभी मैं बात करूँ इसकी इनपुट चार्जिंग की, तो जैसे कि इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे बताया गया है Xiaomi के, तो जो ये है अप्रॉक्सीमेटली 4 आवर्स में जो है चार्ज हो जाएगा, ऐसे इन्होंने लिखा है, अगर आप इसे जो है टाइप सी से जो है चार्ज करोगे तो। तो मैंने जो है इसे इस Xiaomi के जो है फास्ट चार्ज से जो है फास्ट चार्जर से सपोर्ट चार्ज किया था, जिससे कि ये जो है अराउंड फोर एंड हाफ आवर्स में जो है फुल चार्ज हुआ था। तो 4 आवर्स में चार्ज नहीं हुआ था। और इसमें जो है पहले से ही जो है एक इंडिकेटर की लाइट जो है जल रही थी, मतलब इसमें अराउंड 25% चार्जिंग होगी। तो उसके बाद जो है मैंने इसे ज्वाइन किया था, चार्जिंग पे लगाया था, और जो ये जाके जो है फोर एंड हाफ आवर जो इसे अप्रॉक्सीमेटली लगे चारों भी लाइट जो है यहाँ पे जलने में। तो जो है आपको कंपनी तो बताएगी कि ये जो है 4 आवर्स में चार्ज हो रहा है, लेकिन ये जो है 4 आवर्स से ज़्यादा टाइम डेफिनेटली लेगा। फिर अगर मैं बात करूँ इसके आउटपुट करंट की, तो आउटपुट करंट में एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो 18 वाट सपोर्ट करता है। मैं एक बार इस एक फ़ोन को आपको चार्ज में लगा के दिखाता हूँ। अगर आप सिंगल डिवाइस लगा रहे हो तो ये जो है 18 वाट जो है फास्ट चार्ज आपको सपोर्ट दे देगा। तो यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ इसे 0.2 में, और ये डिवाइस हो रहा है चार्जिंग, और यहाँ पे ये बता रहा है कि fast charging 45 minutes until full, अभी ये जो है 59% पे। तो अगर आप सिंगल डिवाइस लगा रहे हो चार्जिंग पे तो ये जो है पूरा 18 वाट से जो है फास्ट चार्जिंग से जो इस डिवाइस को चार्ज करेगा। लेकिन अगर आप दो डिवाइस लगा रहे हो, जैसे कि अभी मैं दूसरा डिवाइस कनेक्ट करता हूँ चार्जिंग के लिए यहाँ पे, इस तरह से। तो अब ये जो है वापस रिस्टार्ट हो गया और दूसरा डिवाइस चार्ज होना शुरू हो गया और ये अभी जो है स्लो चार्ज पे चला गया। दोनों भी डिवाइस जो है साइमल्टेनियसली चार्ज हो रहे हैं। तो 18 वॉट है, दोनों में डिवाइड हो चुका है, तो ऑलमोस्ट 9 9 वॉट होगा या फिर 9 वॉट से थोड़ा सा ज़्यादा होगा दोनों डिवाइस में। तो ये जो अभी ये वन आवर वन मिनट लगा रहा है और यहाँ पे बस चार्जिंग बता रहा है। तो दोनों अगर डिवाइस आप एक बार में लगाओगे तो 18 वॉट जो है दोनों में डिवाइड हो जाएगा। ये बात जो है आपको ध्यान रखनी है। और अगर आप इसमें से अगर एक फ़ोन को अगर आप निकाल रहे हो ताकि आपका दूसरा फ़ोन फास्ट चार्ज होते रहे, तो अगर समझिए मैं अगर इसे निकाल रहा हूँ तो अभी जो है ये वापस चार्ज होना शुरू हो जाएगा इस तरह से। लेकिन अभी भी जो है ये स्लो चार्ज पे ही है, मतलब 9 वॉट के चार्ज पे ही है। तो इसको अगर आपको वापस फास्ट चार्ज पे कराना है तो आपको जो है ध्यान में रख के जो है यहाँ पे इस बटन को दबाना है एक बार और फिर एक बार दबाना है और फिर जो है ये वापस इसे जो है फास्ट चार्ज करने लगेगा। आप यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, अगर आप दो डिवाइसेस एक बार में लगा रहे हो और आप चाहते हो कि आपका एक ही डिवाइस फास्ट चार्ज हो, तो दूसरे डिवाइस को अनप्लग करने के बाद जो आपको इस बटन को जो दो बार दबाना है, फिर जाके ये जो आपको सिंगल डिवाइस है 18 वॉट पे फुल चार्ज करेगा। और एक बात आपको मैं बताना चाहूँगा, अगर आप इस पावर बैंक को चार्जिंग पे लगा रहे हो और साथ ही में जो अगर आप आपका डिवाइस चार्ज कर रहे हो तो ये जो है आपका पावर बैंक भी फास्ट चार्ज नहीं करेगा और आपका डिवाइस भी फास्ट चार्ज नहीं करेगा। तो दोनों भी चीज़ें जो है स्लो चार्ज होगी, क्योंकि जो है ये सेफ्टी प्रिकॉशंस के हिसाब से जो है कंपनी ने यहाँ पे सेटिंग दी है कि अगर आप दो चीज़ें एक बार में मतलब पावर बैंक को भी चार्ज कर रहे हो, डिवाइस भी चार्ज कर रहे हो, तो दोनों चीज़ें स्लोली चार्ज होगी ताकि जो है पावर बैंक ज़्यादा ओवर हीटअप ना हो। तो एक बात आपको ये भी ध्यान रखनी है। फिर मैं बात करूँ कि USB type C to type C की, मतलब यहाँ पे टाइप सी दिया गया है, तो बहुत लोग सोचेंगे कि यार ये type C to type C charge होता है क्या? तो ये type C to type C charge नहीं होगा, लेकिन type C to type C जो है ये पावर बैंक जरूर चार्ज होगा। अगर फॉर एग्जांपल मैं अगर ये एस ट्वेंटी प्लस को जो है टाइप सी से जो है ये चार, चार पावर बैंक से अगर कनेक्ट करूँ, यहाँ पे है, तो जो आपको उल्टा रिजल्ट देखने मिलेगा। ये रहा टाइप सी से ज्वाइन कर रहा हूँ मैं, और दूसरा जो है इसमें ज्वाइन कर रहा हूँ, तो जो है अभी जो है ये पावर बैंक चार्ज हो रहा है इस एस ट्वेंटी प्लस से, तो आप देख सकते हो। तो जो है आपको गलती से भी जो है type C to type C device होगा तो यहाँ पे टाइप सी में नहीं लगाना है, यहाँ पे इन दिया हुआ है, लेकिन अगर किसी ने देखा नहीं गलती से और अगर वो लोग समझ रहे कि इसको जो है ये भी जो है चार्जिंग करने में जो है काम आता है फ़ोन को, तो ऐसा नहीं है, ये उल्टा हो जाएगा, आपका जो है पावर बैंक चार्ज होगा, आपका फ़ोन चार्ज नहीं होगा। तो आपको वो बात भी आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। ये मैंने ऐसे ही बता दी, मुझे पता है बहुत सारे लोग नहीं करेंगे, लेकिन इनकेस इसलिए मैंने जो है आपको बता दी। फिर अगर मैं बात करूँ इसके नेक्स्ट पॉइंट की, तो ये जो है अंडर थाउजेंड रुपीज़ आता है, मतलब अभी जो है seven ninety nine, eight ninety nine पे आता है फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन पे, डिपेंड करता है आप कहाँ से परचेस कर रहे हो। तो मेरे हिसाब से जो है अंडर थाउजेंड रुपीज़ जो है ये अभी भी जो है one of the best choice है और टेन थाउजेंड एम एच की पावर बैंक में। अब मेनली तो है जो है इसकी बिल्ड क्वालिटी, मतलब जो अंडर थाउजेंड रुपीज़ के पावर बैंक आते हैं किसकी बहुत कम पावर बैंक होंगे या फिर कोई पावर बैंक होगा भी नहीं जिसकी बिल्ड क्वालिटी जो है एल्यूमिनियम की होगी और इतनी अच्छी इन हैंड फील के साथ होगी। तो इसलिए जो है ये अभी भी जो है under ten thousand sorry under thousand rupees जो है one of the best power bank है Xiaomi की तरफ से। तो अगर आपको ये खरीदना है तो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करूंगा और इसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहां से आप इसे चाहो तो परचेस कर सकते हो। तो यही था मेरा फुल रिव्यू इस Mi power bank 3i ten thousand M H का। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो के नीचे कॉमेंट कीजिए। अगर आपको और भी कुछ क्वेश्चंस होंगे इस पावर बैंक रिलेटेड मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने मिलेगा, जिससे कि हमारे ऐसी product and tech related videos है वो आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।